Hello everyone, welcome you all guys, स्वागत आप सभी का। तो आज की क्लास में हम शुरू करने जा रहे हैं अपना एक और बेहतरीन एक्ट जिसका नाम है बेटा सेल ऑफ गुड्स एक्ट 1930। तो एकदम बेसिक से स्टार्ट करेंगे, हर एक पार्ट को पढ़ेंगे, हर एक चीज को जानेंगे इस एक्ट के अंदर अपने पास में। तो let's begin with the act. नाम है बेटा इसका the sale of goods act 1930। लेकिन सर एक बात बताओ, क्या इसका नाम आपके पास में sale of goods act starting से था? नहीं बेटा, पहले इसका नाम हुआ करता था the Indian sale of goods act. तो इंडियन वर्ड को बाद में हटाया गया था और क्या कुछ चेंजेस कैसे कैसे आए हैं, आओ बात करते हैं। Let's begin with the part guys. मैं चाहूंगा हर बच्चा साथ साथ में नोट्स बनाए, तो सुनना ध्यान से नोट्स के पार्ट के, क्योंकि यही नोट्स आपको आपके डायरेक्टली क्वेश्चन अटेम्प्ट करने में हेल्प करने वाला है। तो पहली बात, क्या आप लोग जानते हो कि सेल ऑफ गुड्स एक्ट पहले इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का ही पार्ट हुआ करता था? लिखते हैं इस बारे में, लिखो दिस एक्ट, लिखो, नोट करते हैं। दिस एक्ट, कौन सा act? The sale of goods act, वो वाज अर्लियर कंटेन, वाज अर्लियर, लिखते रहो, contain in chapter number 7। Sir exam में पूछ सकता है, हाँ पूछ सकता है बेटे कि कौन से चैप्टर का पार्ट बनता था पहले। बेटे आपके पास में आपका जो हमने इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ा है ना, उसी का पार्ट हुआ करता था ये, उसी का पार्ट था। इवन आपका पार्टनरशिप एक्ट, आपका sale of goods act, negotiable instrument act, insurance act, ये सारे के सारे एक्ट, बेल, बेलमेंट, प्लेज, ये सब कुछ, एजेंसी, ये सारा का सारा जो एक्ट आप देख पा रहे हो ना, ये सारा पहले इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का पार्ट हुआ करता था। बाद में इन्हें धीरे धीरे करके अलग कर दिया गया, सेपरेट कर दिया गया। तो उसी को हम पहले मेंशन कर रहे हैं कि भाई जब इंडियन कॉन्ट्रैक्ट हुआ करता था उसमें चैप्टर नंबर 7 होता था आपके सेल ऑफ गुड्स एक्ट के प्रोविजन के बारे में। किसका लिखते हैं? Contain in chapter number 7 of the, किसका? Of the Indian contract act 1872। Initially आपके पास में आपके कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 17 का पार्ट हुआ करता था आपका सेल ऑफ गुड्स एक्ट, मतलब इसके प्रोविजन वहां पढ़ने को मिलते थे। तो क्वेश्चन याद रखना, यहां से क्वेश्चन निकल के आया कि भैया पहले किसका पार्ट था, ये कहां पे था, चैप्टर नंबर 7 में इसके बारे में पढ़ने को मिलता था। दूसरी बात आते हैं, अब बताओ अलग किया गया तो अलग तो किया गया, समझ तो आ गया कि भैया कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में से एक अलग से एक्ट बना दिया गया। मतलब सिंपल सी बात, वो सारे प्रोविजन जो sale and purchase of goods के लिए थे वो सारे अलग कर दिए गए। अलग करके उसे एक अलग नाम दिया गया, जिसका नाम था Indian sale of goods act. तो किस दिन इस बात की सहमति मिली थी, आओ लिखते हैं। लिखो बेटा, this act was separated, note करना, अपना नोट्स भी वैसे बनाएंगे ताकि हमारे पास हमारे एग्जाम के क्वेश्चन रेडी हो सके। वो सेपरेटेड आफ्टर रिसीविंग, मैं लिखता हूं separated into an, separated into क्या, the Indian sale of goods act. Initially मैंने नाम बताया ना, इसका नाम क्या था? Indian sale of goods act 1930, 1930। But किस दिन हुआ था सेपरेट, नोट कर लो, लिखो ऑन फिफ्टींथ मार्च। बेटा 15 मार्च 1930, ये डेट याद रखना, एग्जाम में पूछ सकता आपसे। 15 मार्च 1930 को इस एक्ट को, इस एक्ट को अलग कर दिया गया था। इस एक्ट को अलग कर दिया गया था, मतलब अलग मतलब इसको लेके सहमति मिली थी। While you writing the word कि भैया किस दिन सेपरेट किया, तो सेपरेट किया जाएगा तो उसके लिए सहमति लगती है। रिमेंबर, असेंट चाहिए होता है। तो असेंट किस दिन रिसीव हुआ, वो डेट है बेटा fifteenth of March 1930। That means अगर याद भी करना हो तो याद रखना ये कौन सी डेट है, इट इज असेंटेड डेट, जिस दिन एसेंट मिला था, जिस दिन इसको अलग करने को लेकर सहमति मिल गई थी। नंबर टू, नंबर थ्री पे आता हूं। उसके बाद सर, अब आप ये बात तो कॉमन सीख चुके हो, याद करो कॉमन बात एक सीखी थी आप लोगों ने कि पहले एक्ट को अलग कर दिया गया, अलग बना दिया गया, सहमति मिल गई। लेकिन एक्ट को लेके असेंट मिलने के बाद वो एक्ट जनरल पब्लिक पर किस दिन एप्लीकेबल हुआ, वो एक्ट जनरल पब्लिक पर किस दिन अप्लाई हुआ, ये बात तो अलग ही रहने वाली है। तो 15 मार्च को मिली हुई सहमति के बाद ये एक्ट जनरल पब्लिक पर अप्लाई नहीं हुआ था। आप देख भी पा रहे पिक्चर के अंदर बायर एंड सेलर की कहानी के लिए मैंने पिक्चर लगाया आप लोगों के लिए, एक क्लैरिटी मिल सके आप लोगों को। तो प्रैक्टिकली अभी इनके बारे में बात डिटेल में करूंगा अभी आपसे मैं। तो उससे पहले बात करते हैं कि अलग होने के बाद ये जनरल पब्लिक पर कब अप्लाई हुआ। That means sir this act came into force. Short में क्या लिखते हैं, केम इनटू फोर्स। फोर्स मतलब एनफोर्समेंट, मतलब इस एक्ट को जनरल पब्लिक पर एनफोर्स कब कब किया गया, कब किया गया था, एनफोर्समेंट डेट क्या है इसकी। देखो एनफोर्समेंट कहूं, याद है वर्ड, तो एनफोर्समेंट वर्ड यूज करो या फोर्समेंट बोले या बोले एप्लीकेबल, मतलब तीनों का सेम है बेटा। तो लिखो कब किया गया था, on first of July. Sir ये डेट याद रखनी पड़ेगी, एग्जैक्टली ये डेट आपको याद रखनी है बेटा। फर्स्ट ऑफ जुलाई को जनरल पब्लिक पर ये एक्ट अप्लाई कर दिया गया था। तो प्रॉपर्ली अगर क्वेश्चन देखोगे, पहले किसका पार्ट था, चैप्टर 7 कॉन्ट्रैक्ट एक्ट। असेंट कब मिला, 15 मार्च 1930 को मिला। अप्लाई कब हुआ पब्लिक पर, 1 जुलाई 1930। लेकिन सर इंडियन सेल का जो इंडियन वर्ड था वो कब हटा, लिखते हैं बेटा, नोट करो sir, the word Indian, the word लिख लो, नोट भी कर लो, द वर्ड इंडियन इस एक्ट के पार्ट में से इंडियन वर्ड को अलग कर दिया गया, रिमूव कर दिया गया, हटा दिया गया। लिखो रिमूव्ड ऑन, किस दिन हटाया, ये भी क्वेश्चन है बेटे, किस दिन इस वर्ड को हटाया गया, लिखो twenty second of September, Twenty second of September 1963 बाद में हुआ था, पहले नहीं हुआ था। नाइनटी, यहाँ पे 1930 में बना हुआ अप्लीकेबल हो गया, लेकिन 22 सितंबर उन्नीस सौ तिरसठ, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ सितंबर 1963 को इस एक्ट में से जो पहले इंडियन वर्ड होता था उस वर्ड को अलग कर दिया गया। तो ये कहानी याद रहेगी। क्वेश्चन देख पा रहे हो, number one, number two, number three and number four. यहां तक क्लियर है? बोलो बोलो बोलो, क्या आगे बढ़ सकता हूं? यस। तो आप एक बात बताओ, इतनी बात तो समझ में आ गई, इतनी बात याद भी रहेंगी क्योंकि डेट्स की बात है, खाली डेट्स ही याद रखनी तुम लोगों को कि किस डेट पर क्या हुआ, सहमति किस दिन, अलग किस दिन, एप्लीकेबल किस दिन, वर्ड किस दिन हटाया गया। ये चार क्वेश्चन बन गए। अब आया एक वर्ड और मुझे बताओ, जब सेल ऑफ गुड्स एक्ट, सोच के बताना, सोचना, जब sale of goods act Indian contract act का ही पार्ट था और आज के दिन इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पूरे इंडिया पर एप्लीकेबल है, तो now please tell me sale of goods act भी कहां कहां पे एप्लीकेबल है? क्या मैं इसे आज भी एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर कहूंगा या ये बोलूंगा it is applicable to the whole of India? सोचो, इंक्लूडिंग जम्मू एंड कश्मीर, क्योंकि आर्टिकल 370 के बारे में, उसके रिमूवल के बारे में मैं डिटेल बातें आपके कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में कर चुका हूं। तो जवाब दो बेटा, क्या ये कहां कहां पर एप्लीकेबल है? मतलब ये जो बायर सेलर तुम्हें दिख रहे हैं, ये जो बायर एंड सेलर, ये सेलर है, फिर कॉमन बात है, तो हमें पता है डेली बेसिस पे देखते हैं, जो ये बायर एंड सेलर आप लोगों को दिख रहे हैं, ये इनकी बातें अभी डिटेल में और आने वाली है, इनकी बाकायदा डेफिनेशन पढ़ने वाले हैं हम लोग। बस तुम मुझे ये रिप्लाई करो कि ये एक्ट एप्लीकेबल कहां कहां पर है। सर कॉमन सी बात है, ये तो पूछने वाली बात ही नहीं है। जब ये उसी का पार्ट था तो क्या बोलोगे, the sale of goods act क्या था? This act is applicable, this act and all of its provision is applicable. मतलब कहां कहां पर लिखो, to the whole of India. ये एक्ट भी पूरे इंडिया पर एप्लीकेबल है, which means India की हर एक स्टेट, हर एक स्टेट के ऊपर ये एप्लीकेबल है, वहां के रहने लोगों के लिए एप्लीकेबल है। मतलब इंडिया में अगर हम रह रहे हैं तो क्या हम लोग इसके प्रोविजन से बाउंड हैं? सोचो, जो legal provision sale of goods act को लेके है, while we are buying goods and services, तो क्या उन सब चीजों के लिए वी आर बाउंड और not? Tell me yes और नो, सोच के बताओ, क्या हम बाउंड हैं? आंसर is yes. इसलिए वर्ड बोला गया कि भैया इंडिया की हर एक स्टेट के ऊपर ये एप्लीकेबल है। तो आगे बढ़ते हैं अपने पास में, यहां तक क्लियर है बताओ, डन, समझ में आ गया? तो ये बातें याद रहेंगी क्योंकि ये क्वेश्चंस है गाइस, चेक कर पा रहे हो, ये क्वेश्चंस हैं, समझ में आ गया? हाँ सर क्लियर। फिर भी कोई डाउट रहे तो आप मुझसे पूछ सकते हो बेटा, मैसेज डाल सकते हो, ठीक है। तो ये पार्ट क्लियर हो गया, ये था इसका इंट्रो वाला पार्ट। अब आते हैं इसके नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, मतलब हम अपने पास में अपने सेल ऑफ गुड्स एक्ट के अंदर अब अपना नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं। The next topic is essential elements. Sir ये तो आपने कॉन्ट्रैक्ट में पढ़ाया था। हाँ बेटा, जैसे वहां पढ़ा था वैसे ही कुछ असेंशियल एलिमेंट्स आपके सेल ऑफ गुड्स एक्ट में भी हैं।
है। आओ बात करते हैं। तो पहला नंबर वन आता है, हमने हेडिंग लिखते हैं असेंशियल कंडीशन ऑफ किसका, कौन, यहाँ पे वर्ड क्या आ जाएगा बेटा? अब बताओ, वहाँ तो था ऑफ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, याद आया? जब कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ा था तो वहाँ था essential elements, essential conditions of valid contract. तो सेल ऑफ गुड्स एक्ट में अब कॉन्ट्रैक्ट लिखूं खाली या कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल कहूँगा? सोचो, अब मैं कॉन्ट्रैक्ट वर्ड यूज करूँ या कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल वर्ड यूज होगा? Sir contract sale word use होगा। तो लिखते हैं असेंशियल कंडीशन किसकी है, ये बात कर रहे हैं हम किसकी, of contract of sale, of contract of sale, मतलब जो कॉन्ट्रैक्ट बन रहा है वो सेल वाला। और याद रखना ये वर्ड का मीनिंग चेंज नहीं होगा। अगर कॉन्ट्रैक्ट का मतलब आपने यही पढ़ा है, यही सिखाया था कि agreement enforceable by law, agreement enforceable by law, एक अग्रीमेंट जिसे लॉ परमिशन दे दे, लॉ एनफोर्स कर दे, तो जो कॉन्ट्रैक्ट का मीनिंग आपने कॉन्ट्रैक्ट में पढ़ लिया है वही मीनिंग यहाँ पर भी रहेगा। बट फर्क क्या आ गया, कॉन्ट्रैक्ट किसका, ऑफ सेल वाला। क्लियर हो गया? तो सेल के रिगार्डिंग जो कॉन्ट्रैक्ट है उसकी एसेंशियल एलिमेंट की बात कर रहे हैं। स्टार्ट करें तो बेसिक, ये बड़ा ही सिंपल प्रोविजन है, समझ रहे हो? अभी तो ये इसकी शुरुआत है, एकदम फंडामेंटल बेस है। तो एकदम बस खाली आपको नॉर्मली ये चीजें याद करते हुए चलना है साथ साथ में कि हाँ ये हुआ था, ये प्रैक्टिकल डेट इसकी ये वाली होती है, ठीक है, ओके। अब आते हैं आगे वर्ड पे। तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में अब बताओ, रिप्लाई करना कि अगर मैं बात करता हूँ while it comes to buying and selling of goods, जब आप कोई सामान या सर्विस खरीदते या बेचते हो, पहला वर्ड, जब आप कोई सामान खरीदते या बेचते हो गाइस, प्लीज छोटी सी बात का रिप्लाई करना, तो वहाँ पर कौन सी दो पार्टीज होती हैं? मतलब जिस तरीके से इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में पार्टीज का नाम था प्रोमिजर एंड प्रोमिजी, वहाँ पे नाम था प्रोमिजर और प्रोमिजी, एक ने ऑफर दिया, एक ने एक्सेप्टेंस किया। तो जवाब दो, क्या सेल ऑफ गुड्स एक्ट में भी प्रोमिजर प्रोमिजी वर्ड यूज होंगे या इनके नाम कुछ और होंगे, या इनके नाम कुछ और होंगे? सोचो सोचो सोचो, कौन सा वर्ड आएगा? सर यहाँ पर नाम होगा कौन? बायर एंड सेलर, यही तो सोचा आप लोगों ने। तो मतलब when it comes to buying and selling of goods and services, that simply means one will be termed as seller, another will be termed as, क्या बोलेंगे, सॉरी वन will be termed, ये पैसे दे रहा है भैया, इसका नाम तो बायर रखेंगे हम, है ना, पैसा दे रहा है, सेलर थोड़ी पैसा बांटता है। तो ये कौन है गाइस, ये पैसा दे रहा है, that means ये कौन है, बायर। ये सामान बेच रहा है, कौन हो गया, सेलर। तो क्या मेरी असेंशियल एलिमेंट का पहला असेंशियल रिक्वायरमेंट यही नहीं बनेगा क्या कि असेंशियल कंडीशन फर्स्ट लिखता हूँ, there are two parties, there must be, क्या लिखूँगा, first one is number one, must be two parties, कम से कम दो पार्टीज होंगी। कौन होंगी बेटा, one is buyer, another is seller. यहाँ पर प्रोमिजर प्रोमिजी वर्ड यूज नहीं होंगे, बस ये ध्यान रखना। सेल ऑफ गुड्स एक्ट के अंदर एक्ट ने अपनी पार्टीज को नाम दिया buyer and seller, buyer and seller. Sir एक बात बताओ, क्या आप बताना, पूछ रहा हूँ क्वेश्चन, रिप्लाई करना, सेल ऑफ गुड्स एक्ट के अंदर थर्ड पार्टी किसे कहोगे? सोचो, सेल ऑफ गुड्स एक्ट के अंदर थर्ड पार्टी किसे कहा जाएगा? अगर दो मेन पार्टीज का मतलब है बायर एंड सेलर, तो थर्ड पार्टी कौन? जैसे प्रोमिसर प्रोमिसी में तो कहा था प्रोमिसर प्रोमिसी के अलावा थर्ड पार्टी कहलाएगा, तो क्या यहां भी थर्ड पार्टी हो सकता है? Answer is yes. Buyer and seller के अलावा बाकी सब लोग क्या कहलाएंगे बेटा? थर्ड पार्टी कहलाते हैं। यहाँ पे भी क्लियर हो गया। तो पहली कंडीशन आई कि सर जब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल बनाओगे तो वहां पर कम से कम कितने होंगे? कम से कम दो पार्टीज का होना जरूरी है, नंबर वन। नंबर टू पे आता हूं, लिखो। अच्छा तुम देखो, क्वेश्चन पूछता रहूंगा और जैसे जैसे क्लास पढ़ते रहेंगे ना, आप पढ़ते रहेंगे, आप अपना पार्ट देखना कि जैसे मैं क्वेश्चन पूछता हूं उसके बाद आपके मन में क्या रिप्लाई आया, वो रिप्लाई दो बैठ के बेटा। आप जब भी क्लास देखिए वो रिप्लाई दो, ताकि आपको एक आइडिया मिले कि मेरा अगर आंसर गलत हुआ तो वो करेक्ट होगा, हमेशा याद रहेगा, और अगर सही हो गया तो बेस्ट है ही अपने पास में। तो मेरा अगला प्रश्न ये है, क्या कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में भी जो कंसिडरेशन है, क्या अब एक बात बताओ भाई, कंसिडरेशन तो है ना, जो पैसा दे रहे हो और जिस चीज के लिए दे रहे हो, तो इन्हीं को क्या बोलते आए हो आप अभी तक आप? क्योंकि मीनिंग थोड़ी बदल गए, जो मीनिंग आप लोगों ने पहले सीखे हैं वही मीनिंग अब भी चलेंगे। तो क्या बताओ, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में कंसिडरेशन होता है? होता है सर। तो वो कंसिडरेशन कैश में हो या पार्टली कैश पार्टली काइंड हो या फुल्ली काइंड, ये हो सकता है। इन तीनों में से कौन सा हो सकता है? क्योंकि एक बात तो कॉमन है, कंसिडरेशन तो होगा, मतलब ये बात तो मैं लिख भी सकता हूं, क्या बोल सकता हूं, क्या consideration, there must be consideration. अब इन बायर एंड सेलर के बीच में कंसिडरेशन तो होगा, बट वो कंसिडरेशन मस्ट बी किस में होना चाहिए? क्योंकि कंसिडरेशन तीन तरह के पढ़े आप लोगों ने, याद करो, पहला पढ़ा था कैश कंसिडरेशन, याद आया वर्ड? फर्स्ट पढ़ा था आप लोगों ने कैश कंसिडरेशन, सेकंड आप लोगों ने पढ़ा था पार्टली कैश पार्टली काइंड, याद है? बोलो हाँ है ना सर? याद है, याद है, आगे बोलते रहो। Partly cash and partly kind. और तीसरा होता है हम जिसे बोलते हैं फुल्ली काइंड। और काइंड का मतलब क्या सीख के आए हो? बोलो बोलो बोलो, सोचो। काइंड का मतलब क्या सीखा सर? हमने काइंड का मतलब सीखा है अदर देन कैश, कैश के अलावा जब गुड्स के बदले गुड्स एक्सचेंज हो रही हो सर, उसे कहते हैं अपने पास क्या बोलते हैं, दैट इज टर्म्ड एज क्या बोलते हैं, काइंड। रिमेंबर। अब एक बात बताओ, यहां जो हो रहा है, रिप्लाई कर रहा है, क्वेश्चन है गाइस, एग्जामिनर आपसे इनसे इंडिविजुअल पार्ट पे क्वेश्चन फ्रेम करके पूछेगा और पूछता है, तो सोच के बताओ, यहां पर इन बायर एंड सेलर के बीच में एक साइड से गुड्स आ रही है, सेकंड साइड से क्या जा रहा है, पैसा मिल रहा है। तो जवाब दो, एक तरफ से सामान और सेकंड ओर से आप उसको मिल रहा है पैसा, तो ये कंसिडरेशन किसका हिस्सा है? क्या मैं इसे कैश बोलूंगा, पार्टली कैश पार्टली काइंड बोलूंगा, या इसे फुल्ली काइंड बोलूंगा? सोचो, लगाओ दिमाग पहले तो, फिर लिखवाऊंगा इस पार्ट को मैं।
तो क्या इसे फुल्ली काइंड कहूं, फुल्ली कैश कहूं या पार्टली कैश पार्टली काइंड कहूं? मन में क्वेश्चन क्या है, आंसर क्या आया? आया आंसर? नहीं आया तो निकालो आंसर पहले तो। सर आपने बात पहले भी पढ़ाई थी, याद करो बेटा, हम अपने इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में कंसिडरेशन वाला चैप्टर सीख के आ चुके हैं और वहां ये पार्ट मैंने समझाया था, सेम उसका मीनिंग यहां भी वही है। तो बताओ सर इसको कहेंगे क्या? इसको नाम दिया जाएगा बेटा कैश कंसिडरेशन। क्या बोलते हैं इसको? नोन एज कैश कंसिडरेशन। और ये तीन तरह के कंसिडरेशन होते हैं। नंबर वन लिखता हूं देखो ध्यान से। पहला बेटा कैश कंसिडरेशन किसे कहा गया था? याद है कि भैया अगर मान लीजिए, याद करो एग्जांपल दिया था कि मैंने कोई सामान दिया, मतलब गुड्स है या कोई सर्विस है जिसे हम लॉ में ऑब्जेक्ट कहते हैं, तो गुड्स और सर्विस के बदले अगर कैश मिल रहा हो, अमाउंट मिल रही हो, अगर कैश मिल रहा हो तो बेटा उसे कैश कंसिडरेशन, उसे फुल्ली कैश कहा जाता है, याद रखना। मतलब आपको मैंने कोई सामान दिया, आपने मुझे पैसा दिया, आपको मैंने कोई सर्विस दी, आपने मुझे पैसा दिया, तो हमारा कंसिडरेशन क्या कहलाएगा? कैश कंसिडरेशन कहलाएगा। नंबर वन। नंबर टू पे आता हूं, what is partly cash partly kind बेटा। नंबर टू लिखता हूं, व्हाट इज पार्टली कैश और पार्टली काइंड का मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है, एग्जांपल दे रहा हूं समझना। एग्जांपल के लिए मैंने बोला मैंने आपको अपनी गाड़ी बेची, मैंने आपको अपनी कार बेची, तो आपने कार के बदले पूरा पैसा नहीं दिया मेरे को। आपने बोला एक काम करो सर, कार के बदले आप मेरी बाइक ले लो और बाइक के साथ साथ बीस हजार रुपए ले लो, मतलब ट्वेंटी थाउजेंड कैश ले लो और बाइक ले लो। मतलब मैं आपको अपना एक सामान बेच रहा हूं और बदले में आप अपना एक सामान, एक कमोडिटी गुड्स और एक अपना क्या दे रहे हो, आप मुझे कुछ पैसा दे रहे हो। This is called partly cash partly kind. बोलो याद रहेगा? समझ में आया कि नहीं आया बताओ? कैश कंसिडरेशन, गुड्स दिया पैसा लिया, number one. Partly cash partly kind, भाई गुड्स, गुड्स के बदले आपको एक सामान भी मिल रहा है, गुड्स भी मिल रही है और कुछ कैश भी मिल रहा है, उसे पार्टली कैश पार्टली काइंड कहा जाता है। तो लॉ ने क्या बोला? लॉ ने बोला भैया सुनना, लॉ कहता है भाई साहब ये दोनों अलाउड हैं, मतलब दोनों तरह के कंसिडरेशन अलाउड हैं, ये दोनों हो सकते हैं और ये वैलिड रहेगा, लेकिन फुल्ली काइंड अलाउ नहीं किया गया। लॉ कहता है भाई साहब, सिंपल सा लॉजिक समझना, लॉ ने क्लियरली मेंशन किया बेटा कि गुड्स के बदले गुड्स को एक्सचेंज करने की बात, सुनना, गुड्स के बदले गुड्स को एक्सचेंज करने की बात अगर क्वेश्चन में दिखे तो सेल ऑफ गुड्स एक्ट के अंदर गुड्स के बदले goods, even not in sale of goods act, contract में भी हम पढ़ के आए थे कि गुड्स के बदले गुड्स अगर एक्सचेंज हो रही हैं कि तुम मेरी गाड़ी ले लो बदले में बाइक, पैसा वैसा नहीं, बदले में गुड्स बाइक ले लो, तो दैट इज कॉल्ड, उसे बोलते हैं बार्टर सिस्टम। क्या बोलते हैं? बार्टर सिस्टम। और बार्टर सिस्टम को लीगल माना नहीं गया है लॉ के अंदर, तो चाहे सेल ऑफ गुड्स एक्ट था, कॉन्ट्रैक्ट का, दोनों केस में नहीं माना जाता। तो वही यहाँ पे बोला गया कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल की असेंशियल कंडीशन में पहला था बायर एंड सेलर होने चाहिए, दूसरा था कैश हो सकता है, पार्टली कैश पार्टली काइंड, लेकिन फुल्ली काइंड को अलाउ नहीं किया गया, इसे अलाउ नहीं किया गया। तो कभी भी अपने पास में फुल्ली काइंड कंसिडरेशन को टिक मत करके आना, ना ही उसका आंसर लिख के आना। बोलो समझ में आ गया? दो असेंशियल कंडीशन विद एग्जांपल, समझ में आया बेटा? बोलो बोलो बोलो, क्या यहां तक नोट हुआ, आगे बढ़ सकता हूं मैं? दो असेंशियल कंडीशन हो चुकी है, तो क्या मैं अब थर्ड की ओर बढ़ूं? बताओ बताओ। चलिए, now third condition is very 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 important, ठीक है, समझना, बड़ी प्यारी कंडीशन है गाइस, समझना। लिखो थर्ड पे लिखते हैं नंबर थ्री, आओ लिखो सी पार्ट में लिखो। ये अकेला एक बात और याद रखना, इंडी ये सारे जो मैं लिख रहा हूं ना बेटा, ये सारे लीगल प्रोविजंस कहलाते हैं। इसका मतलब इन पे इंडिविजुअल क्वेश्चन फ्रेम किया जा सकता है एग्जाम एग्जाम में, और होता भी वैसा ही है। Examiner is not going to ask this question कि एक्सप्लेन द एसेंशियल कंडीशंस, नहीं पूछता। एग्जामिनर आपसे किसी भी एक प्रोविजन को उठा के क्वेश्चन फ्रेम करके पूछ लेगा, यही होता है एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो आओ बात करते हैं। तो थर्ड लिखते हैं बेटा, लिखो द टाइटल इन गुड्स, ये वाला प्रोविजन सबसे अलग है इसका। द टाइटल इन गुड्स लिखो must be transferred, must be transferred, sir मतलब क्या बताऊंगा, लिखो must be transferred in case of contract of sale, in case of contract of sale. बड़ी प्यारी बात है सर, लेकिन समझ तो नहीं है। समझाऊंगा बेटा, समझाऊंगा, सुनते रहो ध्यान से। अब बात समझना, what is the meaning of title here. यहां पर टाइटल का मतलब क्या है? एक लाइन लिखी हुई है कि भैया अगर आप कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल कर रहे हो, बना रहे हो, मतलब आप buying and selling of goods की बात कर रहे हो, और ये रियल है, एक्चुअल में अप्लाई हो रहा है भाई हम पे, समझो ध्यान से। हम लोग हर दिन कोई ना कोई सामान या सर्विस लेते रहते हैं, बीइंग ए बायर, और possibly we can be a seller, remember, हो सकते हैं भैया। This time I am selling my services, I am a seller, you are a buyer, example, समझ रहे हो? तो वर्ड क्या बोला गया कि जब अगर कोई सामान गुड्स बेचा गया है तो कॉन्ट्रैक्ट सेल जब बनाओगे तो वहां पर टाइटल इन गुड्स, जो गुड्स होंगी उसका टाइटल ट्रांसफर होना मस्ट है, मतलब होना चाहिए। तो टाइटल का मतलब क्या होता है वो जान लो, वो जरूरी है यहाँ के लिए, उसी से प्रोविजन जुड़ा हुआ है। तो गाइस टाइटल का मतलब सेल ऑफ गुड्स एक्ट में याद रखना आज के बाद, इसी को बोलते हैं बेटा ओनरशिप। क्या बोलते हैं? ओनरशिप, मालिकाना हक। इसी का एक नाम और भी है, इसको बोलते हैं प्रॉपर्टी।
तो एक बार याद रखना, प्रॉपर्टी का मतलब यहाँ पर सेल ऑफ गुड्स एक्ट में होता है ओनरशिप, मालिकाना हक को बोलते हैं कि अगर आप किसी को मालिकाना हक ओनरशिप ट्रांसफर कर रहे होते हो तो दैट इज कॉल्ड टाइटल, उसी को बोलते हैं प्रॉपर्टी। बोलो याद रहेगा। जबकि अगर आप देखो तो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में और पार्टनरशिप एक्ट जब आएगा उसके अंदर, इन दोनों के अंदर इसका मीनिंग, पार्टनरशिप वाला जो एक्ट होता है और कॉन्ट्रैक्ट होता है, वहाँ पर इनके मीनिंग अलग-अलग होते हैं। क्योंकि पार्टनरशिप में कॉन्ट्रैक्ट, प्रॉपर्टी का मतलब होता है कि जो प्रॉपर्टी फर्म के लिए फर्म ने परचेज की, कॉन्ट्रैक्ट में प्रॉपर्टी का मतलब संपत्ति होता है। लेकिन actually sale of goods act में इसका मतलब होता है बेटा क्या, ओनरशिप को बोलते हैं। तो इन तीन वर्ड के मीनिंग सेम रहेंगे। पहला टाइटल कहूँ या इसी को बोलूं मैं प्रॉपर्टी, इसी को बोलूँगा मैं ओनरशिप। बोलो क्लियर है? तो लॉ ने बोला कि अगर कॉन्ट्रैक्ट सेल बना रहे हो तो उस केस में आपका टाइटल इन गुड्स ट्रांसफर होना जरूरी है बायर के पास। अगर आप चाहते हो कि यस जो मैंने कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल बनाया वो मेरा वैलिड कॉन्ट्रैक्ट रहे, वो मेरा वैलिड कॉन्ट्रैक्ट रहे, तो बेटा जरूरी है ओनरशिप भी ट्रांसफर हो। मतलब सिंपल सी बात, जब तक आप किसी पर्सन को ओनर ही नहीं बनाओगे आपका कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं है। थिंक लाइक दिस, मेरा है सेल फोन, ये मोबाइल फोन मेरा है भाई साहब, समझ रहे हो ध्यान से, this is my cell phone. तो बताओ क्या इस गुड्स की ओनरशिप मेरे पास है या नहीं है? सोचो, तुम्हारा लैपटॉप, तुम्हारा फोन, तुम्हारे आसपास की चीजें, क्या तुम उन गुड्स के ओनर हो या नहीं हो? सर हम तो ओनर है। तुम्हें कैसे पता ओनर हो? क्योंकि सर हमने प्राइस पे किया उस सेलर को और उस सेलर ने उस प्राइस के बदले हमें उस गुड्स की ओनरशिप ट्रांसफर की। इसका मतलब क्या ये बोल सकते हो तुम लोग कि जो सामान हमारे पास में है, जो गुड्स हमारे पास में है, वो कॉन्ट्रैक्ट हमारा एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट है? आंसर इज यस, क्योंकि actually when it comes to the buying and selling of goods and services, वहाँ पर आपके पास में कॉन्ट्रैक्ट वैलिड तभी होगा जब ओनरशिप ट्रांसफर हुई होगी। समझ में आया? तो this is a part 1 2 3, ये तीन असेंशियल एलिमेंट अभी और लिखवाने वाला हूँ। समझ में आया? डन है। और जितना कराऊँगा उससे बाहर कुछ नहीं मिलेगा, टेंशन मत लो। तो मैं सोचता हूँ अरे ये पॉइंट एक्स्ट्रा था, ये कम था, डोंट वरी, आप सीधा अपने पढ़ने के बाद क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो बेटा। बोलो क्लियर है? डन। आगे आओ चलूं। तो ये थे हमारे असेंशियल एलिमेंट्स, आगे और पढ़ते हैं। अब नेक्स्ट असेंशियल एलिमेंट लिखते हैं। नेक्स्ट वाली तुम्हें पता है सर, पता है मतलब अभी बात बताओ, लिखो क्या डी पॉइंट पे लिखता हूँ, सुनना। <coughs> हम लोगों ने इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में अच्छी बहू के संस्कार पढ़े थे, याद? अच्छी बहू, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, संस्कार, असेंशियल एलिमेंट्स पढ़े थे ना। तो एक बात बताओ, जब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल आ रहा है तो क्या लो कहता है, लो ने ये बोला कि वो सारे असेंशियल एलिमेंट्स जो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट में होने चाहिए लॉफुल ऑफर, लॉफुल एक्सेप्टेंस, याद आया? Intention to create legal relationship, lawful consideration, free consent, capacity of parties, lawful of, आया यार word, consensus, possible to perform. वो जो असेंशियल एलिमेंट हम पढ़ के आए हैं, क्या वो असेंशियल एलिमेंट भी इन तीनों के साथ होने चाहिए, नहीं होने चाहिए? लोग कहता है होने चाहिए। कि अगर आप कॉन्ट्रैक्ट सेल बना रहे हो तो ये तो हो गए तीन में बातें, बट इसके साथ साथ में जो आपने अपने पास में वैलिड कॉन्ट्रैक्ट की असेंशियल एलिमेंट पढ़ी हैं वो भी रिक्वायर्ड हैं एक कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल बनाने के लिए। तो वही बात मैं लिखने वाला हूं, कौन सी बात लिखो, all the essential condition, all the लिखो असेंशियल कंडीशन, कौन सी वाली लिखो, ऑफ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, जो आपने पहले पढ़ी है, कहां पढ़ी है, कॉन्ट्रैक्ट के अंदर। तो all the essential conditions of valid contract लिखो मस्ट बी, होनी चाहिए, must be there in contract of sale. आपके सेल ऑफ गुड्स एक्ट वाले कॉन्ट्रैक्ट में भी वो सारी कंडीशन का होना जरूरी है अलोंग विद दिस थ्री, जो आपने तीन अभी पढ़ी उनके साथ में। बोलो क्लियर हो गया? बेसिक सी बात थी, ये याद रखने वाली बात थी भैया। जो इसका मतलब हमारे पास में ऑफर भी लॉफुल चाहिए, एक्सेप्टेंस भी लॉफुल चाहिए, जो हम पहले पढ़ के आ चुके हैं। डाना समझ में आया? बोलो बोलो बोलो, फिर आगे बढ़ते हैं बेटे। डन डन डन। तो कुछ हमारे पास में मेनली कुछ बेसिक असेंशियल कंडीशंस थी, क्लियर है? अब मैं आपको कुछ पॉइंट लिखवाने वाला हूं, कुछ प्रोविजन लिखवाने वाला हूं जो आपको इस चैप्टर का बेस रेडी करेंगे। सर ये क्या था? ये भी बेस ही था, ये भी बेस ही था ना कि भाई कॉन्ट्रैक्ट क्या था, कब बना, सेल कॉन्ट्रैक्ट में क्या क्या होता है। लेकिन कुछ एडिशनल बातें जो मैं आपको अब लिखवाने वाला हूं। लिखते हैं, आओ लिखते हैं, चलो। क्योंकि एक्चुअली ना कंफ्यूजन किसी भी तरह का नहीं छोड़ने वाला मैं आपको। ये ना हो कि यार अरे हम तो पढ़ रहे थे सर, पढ़ते पढ़ते समझ में आया कि जो पार्ट आपने पढ़ाया नहीं था, कुछ गलती छोड़ दी, हमें क्वेश्चन नहीं हो रहे, ये चीज ना हो, इसलिए कुछ बेसिक बातें बीच में लिखवाता रहूंगा आप लोगों को मैं, ठीक है, जो उस चीज को लेके क्लैरिटी देगा। तो हेडिंग बना लो इंपॉर्टेंट नोट को लेके, और पहला नोट लिखो बेटा जो आपको जाना जरूरी है। नंबर वन, फर्स्ट नोट है, क्या आप लोग जानते हो buying and selling of goods, जो हम बार बार बोल रहे हैं कि sale of goods act, sale of goods act, sale of goods act, ये कौन सी गुड्स की बातें हो रही हैं? गुड्स तो दो टाइप की होती हैं मेन तो, एक होती है मूवेबल गुड्स, एक होती है इमूवेबल गुड्स, जिसे मूव कर सको, जिसे मूव ना कर सको। तो क्या आप लोग जानते हो buying and selling of immovable goods like land, building, इनका सेल परचेज को लेके contract sale of goods act का हिस्सा नहीं है। इनका sale purchase sale of goods का एक्ट का हिस्सा नहीं है बेटे, नहीं है। ये एक्ट और सिर्फ और सिर्फ डील करता है, ये एक्ट सिर्फ और सिर्फ डील करता है buying and selling of movable goods, movable goods, याद रखना ये बात। इसलिए कहीं भी गलती से भी अपने किसी क्वेश्चन में या किसी पार्ट में इमूवेबल गुड्स के बारे में मत लिखना, ना ही उसको टिक करके आना। समझ में आया क्या बोल रहा हूं? तो ये क्वेश्चन एग्जामिनर आपसे पूछता है, आपको छेड़ता है और एग्जाम में क्वेश्चन आया इसके ऊपर, डेलिबरेटली जानबूझकर एग्जामिनर ने वहां इमूवेबल गुड्स की बात डाली और बच्चों को लगा रहा है ये भी तो गुड्स ही तो है। आंसर is no. Good है बट इमूवेबल गुड्स के लिए अलग से एक्ट होता है बेटा, सुन लो भाई, लिखना नहीं है इस पार्ट को। अलग से एक्ट का नाम है ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट 1882, 1882 वो अलग एक्ट है, वो नहीं पढ़ना अपने को। हम पढ़ रहे हैं ओनली और ओनली मूवेबल गुड्स के बारे में। तो फर्स्ट नोट लिखो, लिखो बेटा, दिस एक्ट जो हम एक्ट पढ़ रहे हैं बेटा, that is sale of goods act, this act only deals with, this act only deals with, लिखो, buying and selling, buying and selling of movable goods. ये एक्ट सिर्फ और सिर्फ मूवेबल गुड्स को लेके डील करता है, इसलिए कहीं भी इसमें आपको जो क्वेश्चन मिलेंगे वो इमूवेबल गुड्स के अगर मिले तो गलत क्वेश्चन है, उसका आंसर फॉल्स ट्रू आता है, पूछता है ना true and false, true and false पूछता है, एमसीक्यू आते हैं, तो वो याद रखना बेटा, वो गलतियां नहीं करनी अपने को, क्लैरिटी रहनी है, ठीक है। नंबर टू, क्या बताओ, इसका मतलब बताओ, क्या ये एक्ट इमूवेबल गुड डील करता है? नहीं करता। लिखो कौन सा, this act does not deals with, note करो, this act does not deals with the buying and selling, the buying and selling of immovable goods. <coughs> Sorry, मतलब लैंड बिल्डिंग इनकी बाइंग एंड सेलिंग को ये एक्ट डील नहीं करता, ना तो इमूवेबल गुड्स और लिख लो, ना ही बार्टर सिस्टम, पहले बोल चुके हम, गुड्स के बदले गुड्स एक्सचेंज हो रही हो वो भी डील नहीं करता। और लिख लो P L E D G E, pledge बोलते हैं बेटा मोर्टगेज को, जब सिक्योरिटी गिरवी रखी जाती है, बोलते हैं ना अरे सिक्योरिटी गिरवी रख दी, हमारा कोई सामान गिरवी रख दिया, तो वो चीजें भी इस एक्ट का पार्ट नहीं बनेगी, वो चीजें भी इस एक्ट का पार्ट नहीं बनेगी। सर इसको रिपीट करना, प्लेज क्या होता है बेटा? प्लेज का मतलब होता है नॉर्मली जब आप लोन वगैरह लेते हो और आप अपना कोई सामान किसी के पास गिरवी रखते हो, रिमेंबर, तो that is the case of pledge, pledge and mortgage बोलते हैं। तो मॉर्टगेज और प्लेज वाले पार्ट को ये एक्ट डील नहीं करता। इसमें ना तो आप इमूवेबल प्रॉपर्टी की बात करोगे, ना ही बार्टर सिस्टम की बात करोगे, ना ही आप प्लेज की बात करोगे। अगर कहीं पे दिखेगा that means वो आपको क्लियरली इंडिकेशन दे रहा है भाई ये क्वेश्चन गलत है, इसका आंसर टिक मत करना। समझ में आया बोलो?
तो दिस पार्ट इज, ये पार्ट था हमारा up to essential elements of contract of sale वाला पार्ट। यहां तक समझ में आया? कोई डाउट है पूछ सकते हो बेटा, किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट रहे, जहां जहां तक पढ़ते जाओ, कोई भी डाउट अगर आपको निकल के आता रहे, मैं चाहूंगा हर बच्चा अपना डाउट मुझे WhatsApp करे। जो भी आपको मोड दिया गया डाउट सोल्व करने के लिए, आप प्रॉपरली उस डाउट पर रिजोल्व करेंगे। अगर ज्यादा डाउट बच्चों के आएंगे तो I will take a live session of yours, ठीक है। तो लेकिन आप मेंशन करेंगे इसमें पार्ट क्लैरिटी के साथ में, अपने पास में दिक्कत नहीं आनी चाहिए किसी भी हाल में किसी बच्चे को। क्लियर है गाइस? क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं? बोलो yes sir no. Done done, हम तो नोट कर लेंगे सर, कोई पोस्ट के नोट कर लेंगे। आगे बढ़ो। अब आते हैं आगे। तो सेल ऑफ गुड्स एक्ट के अंदर ये बात तो हमारी हो चुकी है। अब आते हैं नेक्स्ट पार्ट के ऊपर। अब जैसे आप लोगों ने सेल कॉन्ट्रैक्ट में डेफिनेशन पढ़ी थी, ऑफर एक्सेप्टेंस वाली part, offer acceptance, promise promisee, agreement, consideration पढ़ा था ना, सेम कुछ डेफिनेशन इसकी भी अलग से है गाइस, इसकी भी तो है। तो लिखते हैं कौन कौन सी डेफिनेशन, बड़ी सिंपल डेफिनेशन लेंगे इसकी, बड़ी प्यारी प्यारी डेफिनेशन है। और ये ध्यान रखना, ये जो डेफिनेशन पढ़ने वाले हो ये रियल डेफिनेशन है गाइस। एक्चुअली डेफिनेशन मैंने इसका मतलब आज के बाद जिन शब्दों को मैं यहाँ लिखने वाला हूँ, जिन लोगों के बारे में लिखने वाला हूँ, उन लोगों का एक्चुअल मतलब भी वही होता है। Legal definition simply means actual में इस देश में उनका सम-, उन लोगों का, उन, उन चीजों का मतलब वही होता है। तो आप लिखते हैं, क्लैरिटी मिलेगी। नंबर वन, तो लिखते हैं गाइस, आपने एक चीज तो कॉमन जानी यहां पर कि एक बंदा सामान बेचने वाला दैट इज सेलर, एक बंदा सामान खरीदने वाला दैट इज बायर। क्योंकि अभी अभी आप लोगों ने दो बात सीखी, बायर एंड सेलर। तो पहली डेफिनेशन यही बनती है, who is buyer and who is seller. कौन होता है बायर और कौन होता है सेलर, हमको तो पता है, बता तो पता है नहीं पता, बताओ तुमको ये बात तो कॉमनली पता है ना कि किसे कहोगे बायर, किसे कहोगे सेलर, हाँ हमें पता है। बट मैं कह रहा हूं कि नहीं, आपको क्लियर डेफिनेशन नहीं पता है। क्या बोल रहे हो सर, हमको पता है, ऐसे कैसे मान लिया आप बोलोगे तो मानना पड़ेगा बेटे, क्योंकि नॉर्मली हमें हाफ डेफिनेशन पती है, पता है। बताऊं कैसे? क्या आप लोग जानते हो हु इज बायर? सर वही जो सामान खरीदता है, हु इज सेलर जो सामान बेचता है। इतना ही नहीं है, इतना ही नहीं है, इसीलिए तो क्वेश्चन लीगल पार्ट में बनते हैं। तो बायर का मतलब होता है बेटा the person who buys the goods और agrees to buy the good. Agrees, agree मतलब अग्रीमेंट कर रहा है। जो सामान खरीद रहा है वो तो है बायर, लेकिन जो खरीदने के लिए अग्रीमेंट कर रहा है कि खरीदूंगा, अभी नहीं बाद में लूंगा, उसको भी लोने बायर माना है। सेम सेलर का मतलब क्या है? The person who sells the good, जो सामान बेच रहा है, और वो agrees to sell the good, जो अग्री कर रहा है खरीद बेचूंगा, वो भी बेटा सेलर कहलाएगा। बोलो क्लियर हुआ? तो ये दो वर्ड आधे हाफ हाफ थे, अब पूरे कर लो आज के बाद इसको। तो लिखते हैं बेटा डेफिनेशन के पार्ट में, सबसे पहली डेफिनेशन हमारे पास में है, लिखो नंबर वन, इसमें डेफिनेशन रैंडम बेस पे है, ठीक है, सुनना ध्यान से। तो फर्स्ट लिखते हैं हु इज बायर, किसे कहा गया है बेटे बायर। तो लिखो सेक्शन नंबर 2 और sub section 1। Section number 2, section याद रखना एग्जाम में क्वेश्चन पे, क्योंकि सबके सेक्शन रिक्वायर्ड नहीं, लेकिन एक्चुअली जो पार्ट आपके पास जहां पे डेफिनेशन है वहां पर पूछता है आपसे। तो सेक्शन नंबर 2 सब सेक्शन 1 डिफाइन करता है बायर को। तो क्या सीखा बताना, किसे कहोगे बायर? बायर मतलब who buys the goods, the person who buys the good, जो सामान खरीद रहा है, और इतना ही नहीं उसको किसको कहोगे, और who agrees to buy the good. ये जो अग्री वर्ड था पहले हम सीख चुके हैं, अग्रीज, अग्रीड, अग्रीड, इसका मतलब होता है अग्रीमेंट, जो अग्रीमेंट कर रहा है। Who agrees to buy the goods, जो पर्सन सामान खरीद रहा है, बाय कर रहा है या खरीदने के लिए अग्रीमेंट कर रहा है, agrees to buy the good, उस पर्सन को लॉ ने नाम दिया क्या? बायर नाम दिया। बोलो क्लियर रहेगा? तो किसे कहोगे बायर? क्लैरिटी है, बेसिक पार्ट था, समझ में आ गया। बस सेक्शन कौन सा है? सेक्शन नंबर 2 सब सेक्शन 1, ठीक है। नंबर 2 कौन सा? बोलो बोलो, ये तुम बताओगे, मैं नहीं बोल रहा ये वाला, तुम्हारे मन की आवाज सुनूंगा मैं। सर दूसरा है सेलर। अच्छा और बताओ सेक्शन कौन सा? सेक्शन नंबर 2 और सब सेक्शन 13। सेक्शन नंबर 2 और सब सेक्शन 13 डिफाइन करता है सेलर को, सेलर को डिफाइन करता है। तो मीनिंग तो वही रहेगा, सेक्शन याद रखना 2 सबसेक्शन 1, 2 सबसेक्शन 13, ध्यान रखना। तो क्या बोलता है, नोट करो, लिखो बेटा, कौन पर्सन? द पर्सन, कौन सा person? Who sells the good, जो सामान बेच रहा है, हु सेल्स द गुड, जो सामान बेच रहा है या फिर बेचने के लिए अग्री कर रहा है, या who agrees to sell the good, who agrees to sell the goods, जो सामान बेच रहा है या बेचने के लिए अग्री कर रहा है बेटे, जो गुड्स को बेच रहा है बेचने के लिए अग्री कर रहा है, उस पर्सन को सेलर कहा गया है। तो खाली बेचने वाला ही नहीं, अग्री करने वाला भी कि हाँ बेचूंगा, अग्रीमेंट कर रहा है फ्यूचर के लिए, उसे भी क्या बोलोगे आप? सेलर कहते हैं। बोलो क्लियर हुआ? तो क्या इन दोनों की बेसिक डेफिनेशन याद रहेगी along with this section? Clarity है, याद रहेगा? हाँ हमें याद रहेगा। तो सेक्शन क्या लिखा था हम लोगों ने? सेलर का सेक्शन, सेक्शन नंबर 2 और 13, बायर का सेक्शन नंबर 2 और 1। बोलो क्लियर हुआ? नोट भी हो गया, समझ भी आ गया, डन है। आगे बढ़ू? बोल बेटा बोल, जल्दी से बोल, बोल बोल बोल। हो गया सर, हो गया, आगे बढ़ो। चलो आगे आते हैं द नेक्स्ट डेफिनेशन गाइस। ये क्या है भैया? अब इस पिक्चर को दिखाता हूं तुम्हें, ठीक है। पहले नाम लिखता हूं, डेफिनेशन का नाम क्या है सेक्शन का। तो लिखो सेक्शन, हम पढ़ रहे हैं आपकी थर्ड डेफिनेशन, नाम है बेटा लिखो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल। अभी तो बताया था आपने, डेफिनेशन कहां बताई मैंने?
मैंने तो ये बताया कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में असेंशियल एलिमेंट कौन सी है, बट मैंने ये थोड़ी बताया कि कॉन्ट्रैक्ट सेल होता क्या है। सेक्शन लिख लो पहले इसका, section number 4 sub section 1। Section number 4 sub section 1 define करता है बेटा किसको? कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल को। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल को। बोलो क्लियर है? अब बात सुनना जो बोलने वाला हूं, ठीक है, सुनना ध्यान से बात को, सुनना प्यार से बात। यहां पे समझाता हूं, समझना ध्यान से, पहले पिक्चर में समझते हैं, ठीक है। देखो ध्यान से गाइज, यहां पर आपको सेलर भी दिख रहा है, हाँ दिख रहा है। यहां पर आपको बायर भी दिख रहा होगा, ये बायर है, हाँ है ना, बायर भी दिख रहे हैं। और ग्रीन वाले कौन है? बायर, बाकी कौन है? सेलर दिख रहे हैं आपको। तो बेसिक मीनिंग तो क्लियर है गाइस, जब हम सामान खरीदते बेचते हैं तो वहां दो पार्टी तो होती है हमेशा। बेसिक पॉइंट है भाई, बच्चे को भी पता है कि बायर होगा सेलर होगा। But the question is, in buyer और सेलर के बीच में, सुनना, इन बायर और सेलर के बीच में जो डीलिंग्स हो रही हैं, इन बायर के बीच में जो बातचीत हो रही है कि वो अग्री कर रहे हैं या बेच रहे हैं खरीद रहे हैं, उनके बीच में ऑटोमेटिक एक कॉन्ट्रैक्ट बनेगा। आपके साथ भी होता है, जब आप कोई सामान खरीदते हो, आप, आप ऑफर देते हो, एक्सेप्टेंस होता है, कंसिडरेशन होता है, अग्रीमेंट होता है, कॉन्ट्रैक्ट बनता है, तो कॉन्ट्रैक्ट तो बनता है। तो actually what is the actual meaning of contract, not only contract, contract of sale. Sale of goods act के अंदर कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल किसे कहोगे? क्या मेरा और तुम्हारा कोई कॉन्ट्रैक्ट है? है सर, हमने क्लास परचेज किया आपकी, हमने पैसा पे किया उसके लिए। नाउ प्लीज टेल मी, तो हमारे बीच में कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल है या नहीं है? इस बात का जस्टिफिकेशन कैसे निकालोगे, कैसे इसका मीनिंग समझोगे? आओ तो लिखवाता हूं। तो एक बात तो कॉमन है सर, ऐसा कॉन्ट्रैक्ट, सुनना पहले मीनिंग समझना फिर लिखवाता हूं। What is the meaning of contract of sale guys? एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट, एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जहां पर, जहां पर सेलर ट्रांसफर करता है या अग्री कर रहा है ट्रांसफर करने के लिए, वेयर सेलर ट्रांसफर्स और agrees to transfer the title in goods. क्या बोला मैंने? तो चेक करो, असेंशियल एलिमेंट को जोड़ दिया मैंने सबको। Where seller agrees to sell और सेल या ट्रांसफर क्या, the title in goods, property in ownership in goods to the buyer for a price, एक प्राइस के बदले, फ्री में नहीं, मुफ्त में कुछ नहीं मिल रहा भैया यहाँ पे, क्या पैसे के बदले वो आपको ओनरशिप ट्रांसफर करने की बात कर रहा है। That contract is known as contract of sale. Actually यही मीनिंग है, और लिखते हैं इसके बारे में सर, और समझा दो इसको, समझ में कम आया, आओ समझाता हूं बेटा, लिखो पहले तो लिखो what is the meaning of contract of sale क्या होता है, समझना लिखना। कह रहा भैया एक कॉन्ट्रैक्ट, एक कॉन्ट्रैक्ट, कौन सा कॉन्ट्रैक्ट लिखो, वेयर जहां पे द सेलर, क्योंकि सेलर ही सामान बेच रहा है भैया, सामान किसके पास है, सेलर के पास है। वेयर सेलर लिखो ट्रांसफर, ट्रांसफर दे रहा है, पास कर रहा है, ट्रांसफर और agrees to transfer, where transfer और agrees to transfer क्या लिखो, the title in goods, the title in goods, उन गुड्स की ओनरशिप, इस सारे सामान की ओनरशिप, इस सारे सामान की ओनरशिप, मालिकाना हक, टाइटल इन गुड्स किसको दे रहा है? टू दी बायर। किसको दे रहा है बेटे? बायर को। मुफ्त में दे रहा है? नहीं sir, for a price, for a price, एक प्राइस के बदले, एक प्राइस के बदले। तो वर्ड क्या है बेटा समझना, पहला वर्ड जहाँ एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट, सामने एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जहाँ सेलर ट्रांसफर कर रहा है या अग्री कर रहा है ट्रांसफर करने के लिए, क्या? The title in goods, the title in goods, the ownership in goods किसको? बायर को। किसके बदले? एक प्राइस के बदले। तो जो वहाँ कॉन्ट्रैक्ट बनेगा ना, that contract is known as contract of sale, उसे बोलते हैं कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल। तो बेसिक सा पॉइंट है कि अगर मैं एक सेलर हूँ, ठीक है, और मैं तुम्हारे साथ में अग्री कर रहा हूँ, तुमको दे रहा हूँ कि काम करो भैया, लाओ सौ रुपए दो, ले जाओ कैलकुलेटर, ठीक है। तो it means मैंने जैसे पैसा लिया तो मैंने इस कैलकुलेटर की, मतलब जैसे मैंने प्राइस चार्ज किया तो आपको बायर को मैंने उस गुड्स का टाइटल भी ट्रांसफर कर दिया। तो जहाँ टाइटल ट्रांसफर हो रहा है, होने की अगली अग्री हो रहा है, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल कहा जाएगा। बोलो अब क्लियर हुआ, हाँ या ना? क्या अब आपको इसका मीनिंग क्लियर हुआ कि what is contract of sale? समझ में आया बेटा? डन है, डन है सर, ठीक है। अब इसके दो पार्ट्स हैं वो लिखते हैं, ठीक है। तो अब एक बात समझना, रट्टा मारना मना है, रट्टा नहीं मारेंगे लोग, सीखेंगे हम लोग। यहां वर्ड आया ट्रांसफर और अग्री टू ट्रांसफर। तो ट्रांसफर मतलब आपने कर दिया, अग्री टू ट्रांसफर आप अग्री करो ट्रांसफर करूँगा, दो बातें आई। तो इसीलिए कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में दो, दो, दो आते हैं। पहला आता है sale, number one is call, इसके दो हिस्से हैं, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल, दूसरा लिखो agreement to sell. Contract of sale and agreement to sell. तो क्या बोला बेटा, लॉ ने सिंप्लीफाई करके आपको एक बात बोली कि अगर आप कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल की बात कर रहे हो तो उसके दो हिस्से हैं, दो पार्ट्स हैं आपके पास में, the two parts, दो पार्ट्स हैं, one is sale and second is agreement to sell. तो अब बात समझना, जब भी आपको किसी गुड्स की, पहले समझ लो ध्यान से फिर लिखवाता हूँ, जब भी आपको किसी सामान की ओनरशिप मिल जाती है, आपने पैसा दिया, आप ओनर बन गए, तो ट्रांसफर अगर हो चुका हो, इमीडिएट बेस पे ट्रांसफर हो गया हो, उसे सेल कहा जाता है यहाँ पे। और जहाँ पर सेलर ये कह रहा हो कि मैं आपको ओनरशिप ट्रांसफर करूँगा, कर की नहीं है, करूँगा, इन फ्यूचर करूँगा, तो उसे कहते हैं agreement to sell. Sir example दोगे इसका? दूँगा एग्जांपल। सोचो आपको, मतलब बच्चे ना, अभी अभी रिसेंट में वैलेंटाइन डे गया ना, तो बच्चे ने वैलेंटाइन डे, एग्जांपल किसी ने वैलेंटाइन डे पे अपनी गर्लफ्रेंड को, है ना, होने वाली गर्लफ्रेंड, होने वाली बीवी होता है, होने वाली गर्लफ्रेंड के लिए एक डेयरी मिल्क की चॉकलेट खुद रोजेस लिए, गुलाब लिए, तो ये बोल के आएगा क्या, भैया चॉकलेट दे दे, रोजेस दे दे, पैसा फ्यूचर में दूँगा, है ऐसा? बोले पागल है क्या भैया, पैसा देके जा। तो क्वेश्चन is, जहाँ पर इमीडिएट बेसिस के ऊपर आपने प्राइस, बायर ने पैसा दिया और सामान की ओनरशिप भी इमीडिएट बेसिस पे ट्रांसफर हो गई, जिसने पैसा दिया उसका वो मालिक बन गया, तो बेटा ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को बोलते हैं sale, contract of sale. Number two example सुनो। एग्जांपल नंबर टू इज, जहाँ पे सुनना, अब एग्जांपल के लिए सुनते हो आप लोग कि कोई कोई गाड़ी लेके आया, कोई बाइक लेके आ रहा है, तो लोग फाइनेंस करवाते हैं गाड़ी बाइक को, है ना, लोन, लोन ले लेते हैं, ईएमआई देंगे भैया, कुछ डाउन पेमेंट पे कर देंगे और बाकी किस्तों में चलता रहेगा। तो जवाब दो, जब तक उस गाड़ी की, उस व्हीकल की लास्ट ईएमआई पे नहीं होती, लास्ट ईएमआई पे नहीं होती, कि तब तक वो बायर उस सामान का ओनर कहलाता है, यस और नो? बताओ सोच के, सोचो सोचो सोचो, क्या तब तक वो बायर उस गुड्स का ओनर कहलाता है क्या? नहीं कहलाता। मतलब आपको ओनरशिप इमीडिएट ट्रांसफर नहीं की गई, मतलब कब की जाएगी? जब आप पेमेंट कर दोगे तब की जाएगी। तो बेटा ऐसे को बोलते हैं अग्रीमेंट टू सेल। क्या बोलते हैं? Agreement to sell. तो वर्ड आया इसी से निकल के आया, जहाँ टाइटल इमीडिएट ट्रांसफर हो जाए उसे सेल कहते हैं, जब टाइटल इन गुड्स इमीडिएट नहीं फ्यूचर में ट्रांसफर उसे बोलते हैं अग्रीमेंट टू सेल। बोलो याद रहेगा। और इसी इन्हीं दो वर्ड्स के ऊपर आपका पूरा एक्ट चलने वाला है, इसलिए दोनों में वर्ड में क्लैरिटी रखना अपने पास। तो फर्स्ट क्या बोला, व्हाट इज सेल बेटा, तो वर्ड क्या निकल के आया, लिखता हूँ मैं, जहाँ पर क्या होगा, where title that means ownership या property, title is transferred, transferred on immediate basis, hand to hand, पैसा दिया, डेली तुम बेसिक आइटम खरीदो, आइसक्रीम खरीदते हो, चॉकलेट, बेसिक आइटम, दूध, मिल्क खरीदते हो ना, वो कौन सा example, immediate basis, immediate basis के ऊपर जहाँ पर टाइटल ट्रांसफर हो जाए, जहाँ इमीडिएट बेस पर टाइटल ट्रांसफर हो जाए बेटे, उसे सेल कहा जाता है। और दूसरा वर्ड क्या निकल के आया, जहाँ इमीडिएट बेस पर नहीं फ्यूचर में ट्रांसफर हो, मतलब लिखो वेयर, जहाँ पे क्या बोलूँगा, title in goods, where title in goods will be transferred, will be transferred इन फ्यूचर, अभी नहीं, जब पूरा पैसा दे दोगे तो ओनरशिप भी ले जाना, है ना, तभी हमारे घर पे आना, है ना, सिंपल सी बात। इमीडिएट हो तो सेल, फ्यूचर में ट्रांसफर हो तो एग्रीमेंट टू सेल। बोलो याद करो, इमीडिएट हो तो क्या सेल, फ्यूचर में ट्रांसफर हो तो क्या बोलेंगे? Agreement to sell. बोलो समझ में आया? याद रहेगा कि कॉन्ट्रैक्ट और सेल के दो हिस्से हैं, sale and agreement to sell. अभी सब्जी वाली बोले भैया पैसा दो, दे दिया पैसा और सब्जी लेके चला गया। अब बताओ क्या बोलोगे, सेल या एग्रीमेंट टू सेल? सोच के बताओ। सब्जी वाली ने, है ना, छुई मुई, इसका नाम है छुई मुई, छुई मुई ने क्या किया, भैया सामान दे दिया, पैसा ले लिए, क्या बोलोगे, sale agreement to sale? Sale, क्योंकि hand to hand immediate price मिला, ओनरशिप ट्रांसफर हो गई। दूसरा केस सोचो, इस वाले भैया ने बोला अरे छुई मुई सब्जियाँ दे दो, पैसा बाद में दूँगा। ये एग्जांपल के लिए मान लो फ्रूट, ये तो कौन सा आइटम है, ये सेल का पार्टी बनेगा, फ्री में थोड़ी देगी, मुफ्त में फ्यूचर में थोड़ी देगी। बट सोचो यहाँ पर अगर और सामान होता एग्जांपल के लिए, कोई फ्रिज होता, कोई एसी होता, कोई कार होता एग्जांपल, और वो बाहर बोलता कि सामान दे दो, कुछ पैसा ले लो अभी, कुछ दूँगा बाद में, तो क्या बोलेगा, जिस दिन पूरा पैसा दोगे उसी दिन ओनरशिप भी दूँगा, तो इसे क्या बोलते हैं, एग्रीमेंट टू सेल। समझ में आया बेटा? And this is the concept of contract of sale. समझ में आया कि नहीं? बोलो यस और नो। क्लैरिटी रहेगी कि सेल ऑफ गुड्स के दो हिस्से हैं, इमीडिएट ट्रांसफर हुआ तो sale, if title transferred, title immediate transfer हुआ तो क्या बोलोगे इसको, सेल। फ्यूचर में ट्रांसफर हुआ तो उसे क्या बोलोगे, एग्रीमेंट टू सेल, जो हमने यहाँ पे लिख भी लिया बेटा, एग्रीमेंट टू सेल, नाम से एग्रीमेंट कर रहा है बेचने का, बेचा नहीं है। समझ में आ गया? इसलिए याद रखना, जो लोग नॉर्मली लोन वगैरह पे या फाइनेंस वगैरह पे सामान खरीदते हैं, वहाँ सेल नहीं, वहाँ एग्रीमेंट टू सेल होता है बेटा। बोलो क्लैरिटी है, समझे कि नहीं? बोलो यस और नो, डन है। तो अभी इसकी कुछ बेसिक डेफिनेशंस और आने वाली हैं। बेसिक मतलब ये बेसिक मत समझो, ये बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस हैं। इन्हीं के बेसिस के ऊपर आपका कंप्लीट सेल ऑफ गुड्स एक चलने वाला है बेटा। तो अभी आपके पास गुड्स पढ़ाने वाला हूँ, गुड्स होती क्या है हमें पता है, क्या पता बताना गुड्स किसको बोलते हैं, टेल मी। अगर आपने इससे पहले नहीं पढ़ा हुआ है, नहीं सुना हुआ, नहीं रीडिंग किया, तो what is the actual meaning of goods? Goods मतलब गुड्स, सब सामान गुड्स है। अच्छा तो फिर तो लैंड भी गुड्स हुई, पैसा करेंसी बताना, करेंसी, बिजली, power, electricity, water, gases, stock, share, grass, क्या है? तो डिफरेंशिएट करने के लिए गुड्स के मीनिंग को डिफाइन किया गया, और जो डिफाइन किया गया वही एक्चुअल मीनिंग है हर जगह पर गुड्स का।
फिर आएगा एजेंट का मतलब क्या है, डिलीवरी का मतलब क्या है, ये सारे टॉपिक हमारे इस एक्ट में चलने वाले हैं। तो अभी इनके बिना इनका एडवांस टॉपिक काम का नहीं है। जब ये बता दूंगा, ये समझाने के बाद ही हम स्टार्ट करेंगे warranty condition, unpaid seller, sale by owner, ये सारे पार्ट पढ़ने वाले हैं। तो अभी आज इस क्लास में हम इतना ही करेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में और तब हम करेंगे अपना बाकी पार्ट। तो see you in the next class, तब तक के लिए गाना गाओ और जाओ, बाय बाय और टाटा, सी यू अगेन, कल फिर मिलेंगे तेरे मेरे नैन। बाय बेटा, बाय।
हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? मैं C A C M A Santosh Kumar. मैंने और मेरी टीम ने डिसाइड किया कि जो क्वालिटी एजुकेशन मैं और मेरी टीम एक पर्टिकुलर एरिया में प्रोवाइड कर रहे हैं उसको पूरे देश में क्यों न फैलाया जाए at the reasonable cost under the brand name of COC Education Private Limited. मेरे बच्चों, इस सक्सेस को हमने पाया कॉमर्स के स्टूडेंट्स किसी भी कोर्स के हो, वो पूरे ऑल ओवर इंडिया में बैठ के हमारे कोर्सेज से बेनिफिट ले रहे हैं या ले चुके हैं। हमें जो दूसरों से अलग करता है वो है हमारा डेली डाउट सेशन। हमारा जो एकेडमिक इंस्ट्रक्टर टीम है आपके कॉन्टिन्यूस आपके ग्रोथ पे वो नज़र बनाए रखता है और आपको कॉन्टिन्यूस बेसिस पे मोटिवेट करना आपको स्टडी के लिए। मेरे बच्चों, कुछ रिव्यूज पूरे ऑल ओवर इंडिया से आए हैं, मैं चाहता हूं कि वो आपसे शेयर करूं।
This is Komal Mishra of class 11.
I am Rishabh Giri, preparing for CA Foundation.
Hello, my name is Vanshika and I'm doing CA Intermediate.
Ayaz from Bihar, the student of COC since class 11th and now in foundation.
I have purchased my CMA Intermediate classes from COC Education.
Hi everybody, this is Rahul. I am currently pursuing the CMA finals.
मैंने YouTube पर पहली बार संतोष सर का क्लास देखा, उनके पढ़ाने का तरीका मुझे बहुत ही पसंद आया।
Very thankful to Santosh sir. He is really a very nice teacher.
अगर मैं संतोष सर के टीचिंग स्टाइल के बारे में बात करूँ तो आपको महसूस ही नहीं होगा कि आप वीडियो क्लासेस में बैठे हो, आप लाइव क्लासेस में बैठे हो।
Santosh sir has cleared all my doubts and he gives a very तगड़ा concept over accountancy.
Thanks to COC, my concepts are pretty clear, my doubts get clear right away, and I'm even able to score a good mark.
इसलिए मैं संतोष सर का दिल से थैंक यू सो मच कहना चाहता
आइए आप भी हमारे साथ ज्वाइन करें और सक्सेस के पाथ पे आप भी हमारे साथ अपने सपनों को पूरा करें। थैंक यू, थैंक यू बच्चों।